Hey guys, welcome back to the channel. मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट प्रिंस, और आज के इस वीडियो में हम लोग लेने वाले हैं कंप्यूटर में CSS client side scripting के लेक्चर नंबर 18 को, जहां पे हम लोग इवेंट हैंडलिंग के प्रैक्टिकल प्रोग्राम को देखने वाले हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर होगा आपके लिए, बिकॉज आपकी MSBT exam जो कि 4 या 5 दिन के बाद होने वाली है, उसमें ये क्वेश्चन 110% आएगा, एक माउस इवेंट का एक एंड एक कीबोर्ड इवेंट का। और ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल होता है, आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बहुत ही simple cut to cut question पूछते हैं, जो दोनों ही क्वेश्चन मैं आपके साथ आज डिस्कस करने वाला हूँ कि किस टाइप का क्वेश्चन वो आपसे पूछ सकते हैं फॉर्म इवेंट में। ओके, मैं इस चैनल पे लगभग अभी 17 वीडियोस डाल चुका हूँ CSS के। अगर Client Side Scripting में आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो आप इस पूरे Playlist को देख सकते हैं। Playlist में आपको सारे वीडियोस मिल जाएंगे CSS के। और अगर आप MSBTE Diploma में नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको MSBTE Diploma की सारी वीडियोस मिले। हमारी 6 सेमेस्टर की जो क्लासेस हैं वो स्टार्ट हो रही है फर्स्ट ऑफ फरवरी से, तो आप वहाँ भी इनरोलमेंट करा सकते हैं। जो क्लासेस हैं हमारी उसमें हम लोग हर एक सब्जेक्ट की लाइव लेक्चर्स को लेते हैं, नोट्स, असाइनमेंट, Question Bank, आपको हर एक चीज़ मिलता है, उसके आप इनरोलमेंट करा सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म होगा, आपको सिंपली वो फॉर्म फिल करना है, हमारी टीम आपसे खुद ब खुद कॉन्टैक्ट कर लेगी अगर आप 6 सेमेस्टर में क्लासेस करना चाहते हैं तो। ओके, हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना आज का लेक्चर। बेसिकली जब हम जावास्क्रिप्ट पढ़ते हैं, फॉर्म पढ़ते हैं, तो फॉर्म को क्रिएट करने का लास्ट में मैंने बताया था कि फॉर्म को आप क्रिएट कैसे करते हैं। लास्ट लेक्चर जो हमारा था उसमें मैंने आपको सिंपल HTML के फॉर्म को क्रिएट करना सिखाया था। जब आप एक फॉर्म को क्रिएट करते हैं ना, तो वहां पे आपके पास ये ऑप्शन होता है कि फॉर्म पे आप इवेंट लगा सकते हैं। ओके, ये फॉर्म भी बोल सकते हैं या फिर किसी चीज़ पे भी आप इवेंट लगा सकते हैं, किसी बटन पे आप इवेंट लगा सकते हैं या कोई HTML की बॉडी पे आप इवेंट लगा सकते हैं, किसी भी चीज़ पे आप कोई भी किसी भी टाइप का इवेंट आप लगा सकते हैं। तो इवेंट हैंडलिंग बेसिकली क्या होता है, कोई भी स्क्रीन में कोई भी चेंजेस अगर हो रहे हैं किसी न किसी अपीयरेंस के साथ, वो कुछ भी हो सकता है, कोई पॉपअप आ सकता है, कोई ऑपरेशन आप परफॉर्म कर सकते हो। अगर आपने कोई इंटरेक्शन किया स्क्रीन के साथ और उस पर कुछ आपको इवेंट चाहिए, फॉर एग्जांपल आपको बटन क्लिक पे चाहिए, की प्रेस पे चाहिए, तो आप उसमें कोई भी इवेंट लगा सकते हैं, ठीक है, कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं। मैं आपको छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे दो एग्जाम्पल लूंगा। मैं एक सबसे पहला जो एग्जाम्पल है आपका वो लूंगा, ओके, मैं इसका नाम टाइटल ही रहने दूँ। मैं दो एग्जाम्पल लूंगा, एक माउस इवेंट का, एक कीबोर्ड इवेंट का, ठीक है। माउस इवेंट में सिंपली होता है माउस क्लिक पे अगर आपने एक बटन बनाया और आप उस बटन पे कोई भी इवेंट लगाना चाहते हैं, किसी भी टाइप का इवेंट, फॉर एग्जांपल आपको चाहिए कि एक बटन क्लिक करने पे एक पॉपअप आ जाए, अलर्ट बॉक्स आ जाए, प्रॉम्प्ट बॉक्स आ जाए, या कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म हो जाए, तो वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हैं। एक सिंपल सा एक फॉर्म लेते हैं। सबसे पहले मैं आपको सिंपल प्रोग्राम बताऊंगा, उसके बाद हम लोग एक लेवल और आप जाएंगे, थोड़ा एडवांस भी देखेंगे। ओके, तो एच टी एम एल लिया मैंने, हेड टैग लिया एंड इसमें हम लोग टाइटल ले लेते हैं। टाइटल कंपलसरी नहीं होता, बट मैं हमेशा अपने बच्चों को बोलता हूँ कि आप टाइटल लिखो। जब आप एम एस बी टी में प्रोग्राम लिखते हैं तो मेक श्योर कि आप प्रोग्राम को लेंदी बनाएं। लेंदी जितना प्रोग्राम आपका रहेगा उतने अच्छे मार्क्स आपको मिलते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिखा फॉर्म इवेंट, ओके। अब मैं बॉडी स्टार्ट करता हूँ, यहाँ पे बॉडी लिख के छोड़ देता हूँ, ओके। बॉडी में मुझे एक फॉर्म क्रिएट करना है। अभी मैं बहुत ही सिंपल फॉर्म बना रहा हूँ, यहाँ पे एक सिंपल बटन बनाता हूँ, ठीक है। Input type equals to button and value equals to mouse event नाम रख देता हूँ मैं इसका, ठीक है। क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। मैंने एक बटन सिंपल सी जो एक बटन है वो मैंने क्रिएट कर लिया है। अब इस बटन पे मुझे माउस इवेंट लगाना है, मतलब मैं इस बटन पे क्लिक करूं तो कुछ ना कुछ इवेंट होना चाहिए। वो इवेंट आपका कुछ भी हो सकता है, जो इवेंट चाहें आप वो इवेंट यहाँ पे रन करा सकते हो। वो कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप किस टाइप का इवेंट चालू कर रहे हैं, ठीक है। तो मैं इस प्रोग्राम को रन कराता हूँ। अब देखो यहाँ पे एक सिंपल सा मेरे पास बटन है, मैं इस बटन पे अगर क्लिक कर रहा हूँ तो कुछ भी नहीं हो रहा है यहाँ पे, ठीक है। बट मैं चाहता हूँ कि अगर कोई इस बटन पे क्लिक करे तो उसको एक फॉर्म आ जाए या पॉपअप आ जाए या फिर प्रॉम्प्ट बॉक्स आ जाए। तो सबसे पहले हम अलर्ट बॉक्स का लेते हैं प्रोग्राम। कोई भी इवेंट, किसी भी टाइप का इवेंट अगर आपको करना है इस क्लिक पे, तो सबसे पहले उसके लिए हमें एक, एक फंक्शन क्रिएट करना पड़ेगा जो कि हमारे स्क्रिप्ट में होगा। तो हमने एक स्क्रिप्ट टैग ओपन किया, यहाँ पे मैं एक फंक्शन क्रिएट करता हूँ। फंक्शन मैंने बनाया, मैंने फंक्शन बनाया, मैंने रखा माई माउस इवेंट, ठीक है। मैंने इस फंक्शन का नाम रखा माई माउस इवेंट, ठीक है। अब मैं इसमें सिंपल सा एक अलर्ट बॉक्स डालता हूँ, hello this is a mouse event, ठीक है। आप इस फंक्शन के अंदर कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हो, ये कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इस फंक्शन के अंदर क्या लिख रहे हैं। मैं आपको यहाँ पे इवेंट हैंडल करना सिखा रहा हूँ, इसके अंदर की जो लॉजिक है ये आपकी खुद की लॉजिक होती है। कहीं भी हम कोई भी ओप्स में जब कॉन्सेप्ट को पढ़ते हैं, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग पढ़ते हैं ना, तो हर एक लैंग्वेज में कॉन्सेप्ट से अलग-अलग होते हैं, सिंटैक्स बदलते हैं, बट जो लॉजिकल पार्ट होता है वो सेम होता है, ठीक है। तो आपको लॉजिकल पार्ट लिखना आना चाहिए कि आप इस फॉर्म पे क्या लिखना चाहते हैं। मैं आपको फॉर्म में रन करना सिखाऊंगा। तो अगर मैं इसी फंक्शन को कॉल करना चाहूँ माउस क्लिक पे, तो मैं कैसे करूंगा, मैं अपने बटन पे आऊंगा और सिंपल सा बटन पे आके लिखूंगा ऑन क्लिक, ताकि अगर कोई यहाँ पे क्लिक करे तो उसको ये फंक्शन कॉल हो। तो मैं लिखूंगा my mouse event, that's it, ठीक है। अब यहाँ पे ऑन क्लिक के जैसा और भी एट्रीब्यूट्स है, ऑन डबल क्लिक भी मैंने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था, on click on double click अगर मैं यहाँ पे करूँ, पहले मैं ऑन क्लिक का आपको बता देता हूँ एक बार रन करा के प्रोग्राम, मैं इसको रेफ्रेश करूंगा, अगर मैं क्लिक करूंगा तो देखो hello this is a mouse event, यहाँ पे एक पॉपअप आ रहा है, दिख रहा है आप सबको। मैं इस पर क्लिक करूंगा तो ठीक है, यहाँ पे मैं वापस से क्लिक करूंगा तो ये हो गया, एक पॉपअप आया, इसको हम लोग बोलते हैं माउस इवेंट्स, ओके। अब मैं बोलूंगा यहाँ पे कि मैं ऑन क्लिक की जगह दूसरा कुछ ले लेता हूँ, ऑन डबल क्लिक ले लेता हूँ।
ऑन डबल क्लिक। अब मैं वापस रन कराऊँगा इसको, तो मैं सिंगल क्लिक किया कुछ भी नहीं हुआ, मैंने वापस सिंगल क्लिक किया कुछ नहीं हुआ। अब मैं डबल क्लिक करता हूँ, आ गया। तो आप ऐसे बहुत सारे एट्रीब्यूट्स यूज कर सकते हैं अपने प्रोग्राम में, माउस इवेंट में, ठीक है। ये बहुत ही सिंपल सा हमने प्रॉब्लम स्टेटमेंट लिया जहाँ पे हमने एक फंक्शन बनाया, सिंपली हमने अलर्ट का यूज किया, ठीक है। हो सकता है कि आपको डिफरेंट ऑपरेशन परफॉर्म करना हो, फॉर एग्जांपल आपको एडिशन करना हो, सब्ट्रैक्शन करना हो, आप कुछ भी कर सकते हैं यहाँ पे। एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको और बता देता हूँ। मैं एक, अ, दो इनपुट फील्ड लेता हूँ एडिशन के लिए, input type equals to text, value, value कुछ नहीं लेता हूँ मैं, नेम ले लेता हूँ, name equals to num one place holder enter number one. आप इसके लिए प्रॉम्प्ट बॉक्स का भी यूज कर सकते हैं, ठीक है, बट मैं यहाँ पे फॉर्म का यूज करूँ ताकि आपको फॉर्म में वैल्यूज इनपुट लेना भी आ जाए, बिकॉज प्रॉम्प्ट बॉक्स हमें ऑलरेडी पता है क्या होता है प्रॉम्प्ट बॉक्स, बट कई बच्चों को फॉर्म में वैल्यूज लेना नहीं आता इंटीजर, तो हमें फॉर्म के लिए हमें सीखना है। तो मैंने एंटर नंबर टू कर दिया, इसका नेम चेंज कर देता हूँ नम टू। अब एक चीज ध्यान रखना होता है, जब भी हम फॉर्म को क्रिएट करते हैं ना, तो जो टेक्स्ट फील्ड होती है उसमें हमेशा स्ट्रिंग वैल्यूज बाय डिफॉल्ट होता है, तो हमें उसको भी कन्वर्ट करना है अगर आप इंटीजर वैल्यूज ले, लेना चाहते हैं, ऑपरेशन परफॉर्म करना चाहते हैं तो। देखो इंटर नंबर वन, नंबर टू हमने माउस इवेंट लिया। ओके, एक काम करते हैं, इस फंक्शन में आते हैं। इस फंक्शन में आने से पहले एक काम करते हैं, ओके, इस फंक्शन के अंदर भी हम वैसे कर सकते हैं ये सेम चीज, विथ डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट का यूज करेंगे और फॉर्म का, तो फॉर्म का नेम दे दो पहले ताकि हम इस फॉर्म के कंपोनेंट को स्क्रिप्ट में एक्सेस कर पाए। उसके लिए हम इस फॉर्म का नेम देते हैं माई फॉर्म, आप कुछ भी दे सकते हैं नाम, with document dot my form, ठीक है। अब इससे क्या होगा कि इस फॉर्म के जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं, मतलब जितने भी ऑब्जेक्ट है ना, आप उसको यहाँ पे यूज कर सकते हैं, क्योंकि हमें इस दो फील्ड की आउटपुट तो चाहिए होगी ना, वैल्यू तो चाहिए होगी, रिट्राइव करना होगा यूजर से। मतलब यहाँ जो यूजर वैल्यू देगा उसको आपको स्क्रिप्ट में तो बुलाना पड़ेगा ना, तो स्क्रिप्ट में बुलाने के लिए हमें डॉक्यूमेंट डॉट फॉर्म, मतलब हमने फॉर्म को अपने एक्सेस कर लिया स्क्रिप्ट टैग के अंदर, ठीक है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक वेरिएबल लेना पड़ेगा, बिकॉज ऑब्वियसली बात है अगर आप दो नंबर को जोड़ रहे हैं तो आपको तीन वेरिएबल तो चाहिए होगा बॉस। तो हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे एक वेरिएबल लेते हैं। हमने एक वेरिएबल लिया यहाँ पे number, sorry num, number one equals to, simply हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे नम वन, जो भी मेरा नम वन है डॉट वैल्यू, ठीक है। जैसे ही हमने ये लिखा ना, इसकी जो वैल्यू है वो रिट्राइव हो जाएगी। अब एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ। नंबर टू लिया, नम टू डॉट वैल्यू, ठीक है, ये हमारे पास आ चुकी है, वैल्यू इसकी आ चुकी है। अब मैं क्या करूंगा, सपोज करो मैं यहाँ पे लिखता हूँ sum, sum equals to number one plus number two, okay, alert सम। यहाँ पे ऐसे भी कर सकते हैं, addition of two numbers is, okay, हमने कुछ ऐसा भी लिख दिया। यहाँ पे एक काम करते हैं कि स्पेस और देते हैं, ठीक है। ओके, हमने कुछ ऐसा लिखा। ओके, अब इसमें एक प्रॉब्लम है कि हम लोग जब इसको रन कराएंगे तो देखो क्या प्रॉब्लम आएगी। एक बार जैसे इसको रन कराते हैं, मैंने इसको रिफ्रेश करा, मैं किया ट्वेल्व और यहाँ थर्टीन। ओके, मैं एक बार रन कराता हूँ। ओके, डबल क्लिक था तो addition of two numbers is twelve thirteen. यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया था, स्ट्रिंग वैल्यू है, ठीक है। तो ये ट्वेल्व थर्टीन सिंपल स्ट्रिंग ले लिया, जोड़ा नहीं इसने, कॉन्कैट कर दिया, स्ट्रिंग कॉन्कैटिनेशन यहाँ पे हो गया, राइट। उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें दोनों नंबर को इंटीजर में कन्वर्ट करना पड़ता है। ये हमेशा ध्यान रखना, एग्जाम में कई बार इस पे मिस्टेक होता है कि आप डायरेक्टली वैल्यूज लेते हैं, आप उसको इंटीजर में कन्वर्ट नहीं करते, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर देते हैं। उसके लिए हमें एक ब्रैकेट को, को ब्रैकेट में डाल दो सबसे पहले, ठीक है। आप प्रोग्रामिंग में करने के स्टार्टिंग में आप इंटीजर में कन्वर्ट कर दो, वो ज़्यादा बेटर रहता है, ताकि आप भूलोगे नहीं कभी। नम वन डॉट, ओके, काम करते हैं हम लोग इंटीजर ठीक है, और इसको हम लोग सिंगल क्लिक डबल हटा के सिंगल रख देते हैं। हर लैंग्वेज का अपना अलग-अलग होता है, जैसे अगर आप जावा पढ़ेंगे तो ऑन, इंटीजर डॉट पार्सेंट आपको लिखना पड़ता है, बट यहाँ पे हम लोग पार्सेंट भी लिखते हैं। तो आपको बस याद रखना है कि क्या प्रोसेस हम लोग यहाँ पे यूज करें। जैसे मैंने ट्वेल्व किया, थर्टीन किया, अब मैंने इस पर क्लिक करा तो यहाँ पे देखो आप addition of two number is twenty five. बहुत ही सिंपल प्रोसेस होता है, ठीक है। तो आप ऐसे कोई भी प्रोग्राम परफॉर्म कर सकते हो। आपको प्राइम नंबर चेक करना, आप सिंपली यहीं पे प्राइम नंबर का लॉजिक लिख दो। फॉर एग्जाम्पल अगर मेरे को ये चेक करना हो कि जो नंबर मैं इनपुट कर रहा हूँ वो इवन है या ऑड है, ठीक है, तो मैं एक सपोज करो वो भी एग्जांपल आपको एक और बता देता हूँ। मैंने यहाँ पे इंटर नंबर वन किया, माउस इवेंट, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पे ये सब हटा देता हूँ मैं, नंबर वन पार्सेंट डॉट। अब क्या करूंगा मैं, जो लॉजिक आपका इवन नंबर का वो आप यहाँ लिख दो simply, if number one mod two equals to equals to zero document dot write या अलर्ट बॉक्स, आप कैसे भी प्रिंट कर सकते हैं, कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं हेडिंग टैग ले लेता हूँ ताकि और हमारा जो टेक्स्ट है वो खूबसूरत दिखे। तो एच वन मैंने ले लिया यहाँ पे, ओके, देन हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग सिंपली अपने एडिशन को प्रिंट कर सकते हैं। ओके, तो आप एडिशन को प्रिंट कर सकते हैं, ये even number, sorry even, even number है तो हमने इवन नंबर प्रिंट कर दिया। एल्स इसी को हम लोग कॉपी कर लेते हैं यहाँ से। ओके, आई होप आपको चीज़ें समझ में आई होंगी माउस इवेंट की, बहुत ही सिंपल है। अब हमें कीबोर्ड सॉरी की इवेंट समझना और आसान हो जाएगा हमारे लिए, बिकॉज अब क्या है, बस इस एट्रीब्यूट को चेंज करना है, बाकी सारी चीज़ें सेम है। ठीक है, जैसे मैं आपको बताता हूँ, इसको रन करा के पहले इंटर नंबर वन, मैंने ट्वेंटी वन, ओके ऑड नंबर दिख रहा है आपको, ऑड नंबर आया, मैंने डाला यहाँ पे फोर्टीन, ओके तो इवन नंबर। आप कैसी भी प्रोग्राम को कर सकते हैं, just worry about the logical part. जो आपने यहाँ पे लॉजिक डाला है ना, यही इंपॉर्टेंट है बस, और कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट नहीं होता। ठीक है, अब हम लोग कीबोर्ड इवेंट की बात करते हैं। आप कीबोर्ड इवेंट कैसे परफॉर्म करते हैं, आपको सिंपली यहाँ पे एट्रीब्यूट चेंज करना है। जो भी आपने ऑन क्लिक था, ऑन क्लिक नहीं होगा यहाँ पे, यहाँ पे वो on key press, on key down, on key up, आप कोई भी की प्रेस करेंगे तो ये फंक्शन कॉल हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखा देता हूँ, मैंने कुछ चेंज नहीं किया, इस फंक्शन का नाम भी मैंने चेंज नहीं किया, मैंने बस क्या किया ऑन की प्रेस, तो ये कीबोर्ड इवेंट हो जाएगा। अब मैं इसको रन कराऊंगा अगर, ठीक है, मैंने यहाँ पे किया, ठीक है, यहाँ पे देखो कुछ भी नहीं हो रहा, यहाँ पे मैंने माउस इवेंट पे क्लिक करा, कुछ भी नहीं हो रहा। मैंने जैसे कीबोर्ड का कोई की प्रेस किया तो वो हो गया। फिर से देखना एक बार, ओके, अगर आपको मैंने 21 प्रेस किया और माउस को देखो, मेरे माउस को मैंने इधर ले आया, यहाँ पे माउस मेरा अभी यहाँ पे माउस है, ध्यान से देखो स्क्रीन पे, मैं माउस से कुछ नहीं करा, मैं कीबोर्ड की कोई भी की प्रेस करूंगा अभी, सपोज करो मैंने डी प्रेस किया, डी प्रेस किया मैंने, या कोई भी की प्रेस करूंगा तो आपका जो रिजल्ट है वो यहाँ पे कॉल हो जाएगा। ठीक है, एक बार इसको देखते हैं वापस, देखो मैंने किया 21, ठीक है, यहाँ पे देखो कुछ भी नहीं हो रहा, मैंने सिंगल क्लिक किया कुछ नहीं हुआ, देखो यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे लिटरली क्लिक कर रहा हूँ, कुछ नहीं हो रहा। ओके, अब मैं कोई की प्रेस करूंगा, के के प्रेस किया मैंने, देखो ऑड नंबर प्रिंट हुआ, वापस से देखो एक बार रिफ्रेश कराओ, 123, ओके, देखो मैं कितनी बार क्लिक कर रहा हूँ माउस पे, कुछ नहीं हो रहा। जैसे ही मैं कोई की प्रेस करूँ, एल प्रेस करूंगा मैं, और तो बेसिकली आप कोई भी की प्रेस करने पे आपका ये फंक्शन रन होगा। इसको हम लोग कीबोर्ड इवेंट बोलते हैं। इस तरीके से आप कितने भी अलग-अलग एट्रीब्यूट्स लगा सकते हैं। ओके, तो ये एक सिंपल प्रोसेस होता है जिसके द्वारा आप keyboard event and mouse event में कोई भी प्रॉब्लम स्टेटमेंट को सॉल्व कर सकते हैं। ये तरीका होता है कीबोर्ड इवेंट या माउस इवेंट को कॉल करने का, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप फंक्शन के अंदर क्या लॉजिकल पार्ट लिख रहे हैं, कंप्लीटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, आई होप आपको कीबोर्ड इवेंट, माउस इवेंट चीजें समझ में आई होंगी। अगर आपको ये वीडियोस अच्छी लग रही हैं, अगर आप चाहते हो और भी वीडियोस हम लोग डालें, तो प्लीज़ कमेंट किया करो वीडियोस पे कि आपको वीडियोस कैसी लग रही हैं। और एग्जाम तक मैं आपकी फोर्थ फिफ्थ चैप्टर तक कंप्लीट करवा दूंगा। एग्जाम में भी हमारे 3-4 दिन बचे हैं, तो मैं कुकीज़ वगैरह पढ़ा दूंगा, आपको कुकीज़ पढ़ा दूंगा, देन जो भी हमारे सेशंस है, फ्रेम है, वो सारी चीज़ें मैं आपको बता दूँगा। बहुत ही सिंपल चीज़ें हैं, मैं ट्राई कर रहा हूँ कि ईजी लैंग्वेज में बताऊँ, तो आपको उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस टाइम पे मिले। Okay, thank you so much for this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करो ताकि मैक्सिमम से मैक्सिमम लोग हमारी वीडियो को देख पाएँ। Thank you so much for watching this video. Have a good day.